एक दम आपको एक दम सही बात बताता हूँ, scientifically, scientifically बताता हूँ कि एक मिली ग्राम शकर अगर हमारे शरी में जाती है, तो वो शकर हमारे शरी में कहां भी यूज में नहीं आती है। चीनी ना? और शरी के बहार निकलेगी, आप जितनी शुगर शरी में डालोगे, उतना केल्शम शरी से बाहर जाएगा, उतना जल्ली बुड़े होगे, और बेकार में शेलकाल खाके आप परेशान होगे, इसलिए शरी में सकर डालना चाहिए, नहीं। गुड़ गुड़, यास, यास, सवाल बहुत बढ़िया है, किसी को बहुत मीठा खाने का दिल होता है, तो शाम को छे बज़े एक किलो गुड़ रोज खालो। एक बात, खाली में, यह जरब पॉइंट, कहने का मतलब, जो छे बज़े का टाइम है, वो मीठा खाने का टाइम है, अगर उसमें आप औरगेनिक गुड़ खाओगे, जिसमें केमिकल न होगा, और दवाई यह न डाली हुई होगी, अगर ऐसा गुड़ खाओगे, तो आप की हेल्थ सच्ची में एक्स्ट्राओडिनरी हेल्दी रहे की, तो शाम को छे बज़े, अगर चाहो तो आप गुड़ खा सकते हो, लेकिन बोजन के साथ गुड़ नहीं खाना है, हाँ, वो तो मैंने बताया है, सारे मीठे फल, जो कहां भी है, सुबह दस बज़े खा सकते है हैं शाम को